हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। उम्मीद के मुताबिक आज के खबरों का हेडिंग है कि बिहार में शिक्षकों की बहाली आयोग करेगा और आप देख भी सकते हैं यहाँ पे हिंदुस्तान में आज के फर्स्ट जो लाइन इन्होंने लिखा है कि बिहार में पहली से बारहवीं कक्षा तक के शिक्षकों की बहाली आयोग के माध्यम से ली जाएगी। और इसके आगे इन्होंने लिखा है लिखा है कि आयोग परीक्षा लेगा, कोई भी अभ्यर्थी अधिकतम तीन बार परीक्षा में बैठ सकेंगे। ठीक है, किस आयोग को परीक्षा की जिम्मेदारी मिलेगी राज्य सरकार यह बाद में तय करेगी, लेकिन आपके माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने कल जो ट्वीट किया था उससे यह अंदेशा निकलता है कि बीपीएससी को यह मिलेगा जिम्मेदारी। ठीक है, क्योंकि उन्होंने बीपीएससी के बारे में ही ट्वीट किया था। अब चलिए बाकी खबर जो यहाँ लिखी हुई है उनके बारे में तो आप लोग को पहले से ही पता है। आगे बात करते हैं कि इनसे आगे क्या। सबसे पहले जो बात है कि कुछ जो अभ्यर्थी हैं उनके मन में हमारे प्रति भी संदेह उत्पन्न हो गया है और वो समझ नहीं पाए कि हम क्या कहना चाहते हैं। वहाँ से चलते हुए स्टार्ट करते हैं क्योंकि कल इतने खबर आ रहे थे, इतनी सूचनाएं आ रही थी लगातार कि बार बार बताना थोड़ा मुश्किल भरा काम हो रहा था कि खबरों के बीच में हम अपने ही बारे में बताएं। देखिए, मैं परीक्षा का विरोध नहीं करता हूं, लेकिन जिस तरीके से इसको लागू किया गया है आनन फानन में, इसका विरोध जरूर है, क्योंकि मुझे डर है कि बिहार में कोई भी परीक्षा जो होती है वह धांधली पूर्वक संपन्न हो जाए तो बड़ी बात होगी। यहाँ तो मैट्रिक इंटर के भी क्वेश्चन पेपर आप देखते हैं कि लीक हो जाते हैं। तो अभी हाल में सीटेट की परीक्षा हुआ था और उसके बाद केंद्रीय विद्यालय का जो परीक्षा हुआ है तो आप लोग की नज़रों के सामने ही क्वेश्चन पेपर लीक हुआ है ना। तब आप बताइए कि यह परीक्षा जो होगी वह बिल्कुल सही तरीके से कदाचार मुक्त परीक्षा होगी, इस बात की गारंटी कौन लेगा? अगर आप गारंटी नहीं ले सकते हैं तो आप मुझ पर प्रश्न चिन्ह नहीं उठा सकते हैं। और दूसरी बात कि आप में से कुछ लोगों को लगता है कि एक आप ही होशियार हैं, बाकी तो सब बेवकूफ़ी हैं। आपके अंक अभी उतने नहीं होंगे, आप अभी उतना एग्ज़ाम नहीं दिए हैं, आप, आपको अभी उतना अनुभव नहीं है, इसलिए थोड़ा सा धैर्य बना के रखिए। आपसे ज़्यादा अनुभव भी है, एग्ज़ाम भी दिए हैं और कई एग्ज़ामों में आपसे ज़्यादा अंक भी है, इसलिए मुझे इस बात का डर मत दिखाइए कि परीक्षा होगी। तो यह मेरा व्यक्तिगत था। अब चलते हैं आप लोग की खबरों की तरफ। नेक्स्ट है कि यहाँ पर सबसे बड़ी जो आपत्ति है कि एक यूपीएससी भी जो एग्ज़ाम लेती है, तो यूपीएससी यानी कि संघ लोक सेवा आयोग भी जो एग्ज़ाम लेगा तो वो जनरल कैटेगरी के हम बात बता रहे हैं, यहाँ पर जनरल कैटेगरी के लिए वो छः चांस देते हैं। ठीक है, यूपीएससी भी जनरल कैटेगरी के लिए छः चांस देती है, यानी कि आप 21 साल की उम्र से शुरू करके आप शायद 31 या 32 साल है, थोड़ा श्योर हो लीजिएगा, अभी ध्यान से उतर रहा है, बत्तीस साल तक मान के चलते हैं, शायद इकतीस ही है, इकतीस साल तक आप मतलब कि इक्कीस साल से शुरू करके इकतीस साल तक आप छः चांस में एग्ज़ाम ये क्लियर कर सकते हैं। जब जब आपका मन करे कि मेरी तैयारी हो गई है, आप एक चांस दे सकते हैं, अगले साल मन न करे तो फिर रुक के फिर दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है कि इसमें ये जो नियमावली कल पारित हुई है, इस नियमावली में स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि आपको केवल तीन ही चांस मिलेगा, ठीक है। अब सबसे बड़ी समस्या इस तीन चांस में क्या है, अब देखिए कब से कब तक तीन, तीन चांस मिलेगा आपका। अट्ठारह साल, ठीक है, उम्र है, मिनिमम एज कितना है, अठारह साल है, और अधिकतम एज जनरल कैटेगरी का क्या क्या रखा गया है, जनरल कैटेगरी के पुरुष का सैंतीस साल है। इस 18 साल से सैंतीस साल के बीच में आप तीन ही बार एग्जाम दे सकते हैं। अगर इस तीन बार में ये शिक्षक बन गए तो बहुत अच्छा, नहीं बन पाए तो आपकी बीएड या डीएलएड की जो डिग्री है वो डिग्री वैसे भी फालतू हो जाएगी। अब समझिए कि इसमें समस्या कितनी आती जाएगी। पहली समस्या तो ये आएगी कि यूपीएससी का एग्ज़ाम या बीपीएससी के यूपीएससी का एग्ज़ाम तो हर एक साल में होता है, बीपीएससी का एग्ज़ाम भी पिछले तीन चार वर्षों से थोड़ा सुधार हुआ है और लगभग प्रत्येक वर्ष होने लगा है। लेकिन शिक्षक बहाली क्या प्रत्येक वर्ष आती है? नहीं आती है। तो ऐसे में तो अभ्यर्थियों का उम्र ही ख़त्म हो जाएगा, बहुत सारे अभ्यर्थियों का, ठीक है। वो इंतज़ार करते रहेंगे कि बहाली आएगी तब हम भरेंगे, बहाली तो यहाँ आती ही नहीं है। खास करके जो लोग बीएड किए हैं उन लोगों को तो एसटीईटी का एग्ज़ाम देना एक सपना हो गया है। 2017 के बाद जो लोग बीएड में नाम लिखवाए तो उन लोगों को कभी भी एसटीईटी का एग्ज़ाम देने का मौका ही नहीं मिला। तो इस मौका ही नहीं मिला तो उनके लिए तो लगता है कि एज भी ख़त्म हो जाएगा और ये तीन चांस वाला बात जो है बस पॉकेट में रखा हुआ रह जाएगा, कभी वो एग्ज़ाम दे ही नहीं पाएंगे, ठीक है, एसटीईटी का। तो ये समस्या तो है यहाँ पर। उसके बाद क्या है कि कई जगह और भी इसमें जो प्रावधान किए गए, कुछ लोगों को उम्मीद थी कि यहाँ पर ईडब्ल्यूएस वगैरह लिखा हुआ मिलेगा, ईडब्ल्यूएस वगैरह के बारे में कुछ नहीं लिखा गया हुआ है और सिलेबस वगैरह भी इस एग्ज़ाम का तय नहीं है। आपके पास सिलेबस तय नहीं है, एग्ज़ाम कौन एजेंसी लेगी यह भी तय नहीं है, टाइम भी पता नहीं कि कब एग्ज़ाम होगा नहीं होगा, कैसे एग्ज़ाम होगा, किस सब्जेक्ट के कितने नंबर होंगे, ये सब कुछ भी पता नहीं है। आपको जब आप सीटेट का भी एग्ज़ाम देते हैं तो कम से कम तीन चार महीना तो तैयारी करते ही होंगे। पहले से पता रहता है कि फलाने विषय से इतने प्रश्न आने वाले हैं, तो तीन चार महीने की तैयारी का समय मिलता है। अब सुनने में आ रहा है कि जून में इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। अभी तक जून में एग्ज़ाम हो जाएगा या फिर जून में जो वो लोग सिलेबस दें क्या करें कुछ भी पता नहीं है। अभी क्या बोले, बोलने में भी अजीब लग रहा है, कुछ भी पता नहीं है, क्योंकि आपकी नियमावली में लिखा हुआ है कि सब चीज़ भविष्य में तय किया जाएगा। तो ऐसे में असमंजस की स्थिति तो उत्पन्न होती ही है, ठीक है।
तो जो सामान्य अभ्यर्थी हैं तो वो क्या करेंगे? मुझे ऐसा व्यक्तिगत रूप से लगता है कि आप सोचिए कि दो लाख सरकार जैसा कह रही है कि दो लाख पच्चीस हज़ार शिक्षकों की हम भर्ती करेंगे, ठीक है। अब इतना इतना वेतन देके एक बार में दो लाख पच्चीस हज़ार लोगों की भर्ती संभव है? आप जरा अनुमान लगाइए खुद से कि अगर सबको चालीस हज़ार पचास हज़ार रुपया का महीना मिलने लगे तो जहाँ पहले बिहार सरकार बीस हज़ार वेतन देती थी, बाईस हज़ार वेतन देती थी और उनको तीस हज़ार करने में कतराती थी, तो अब चालीस हज़ार पचास हज़ार रुपया महीना के वेतन पर अचानक से अढ़ाई तीन लाख लोगों की नियुक्ति कर देगी, तो मुझे इसमें थोड़ा संशय नज़र आता है। और नियुक्ति अगर नहीं करना है तो तरीका क्या होगा? तो बीपीएससी के जरिए एग्ज़ाम हो रहा है, क्वेश्चन पेपर का लेवल इतना बढ़ा दीजिए कि कुछ ही लड़के पास कर पाएंगे। जब कुछ ही बच्चे पास कर पाएंगे तो स्वाभाविक है कि वेतन भी कुछ लोगों को ही देना पड़ेगा। हेड मास्टर बहाली वाला याद कर लीजिए, अभी पिछले साल जो बाईस में हेड मास्टर बहाली हुई है तो उसमें क्या हुआ था कि पैंतालीस हज़ार पद थे, ठीक है। हेड मास्टर बहाली में पैंतालीस हज़ार पद थे और बीपीएससी ही इसका एग्ज़ाम ली थी और पैंतालीस हज़ार पद में केवल चार सौ लोग ही क्वालिफाई कर पाए। अब बिहार सरकार को वेतन कितने लोगों को देना है? केवल चार सौ लोगों को ही देना है। और सरकार क्या कह रही है कि हम तो पैंतालीस हज़ार की भर्ती कर रहे हैं, ठीक है। आप लोग को भी पता होगा, आप लोगों ने अखबारों में पढ़ा भी होगा कि पैंतालीस हज़ार लोगों के लिए जब एग्ज़ाम हुआ तो केवल चार सौ लोग ही क्वालिफाई कर पाए। अब अगर यही हाल हो जाएगा कि पद अगर निकाल दे सरकार, मान लीजिए कि ढाई लाख निकाल दे, क्वेश्चन पेपर अगर मुश्किल पूछ दिया जाए, इतना मुश्किल पूछ दिया जाए कि उसमें से मुश्किल से तीन चार हज़ार लोग या बहुत से बहुत मान लीजिए कि अढ़ाई लाख है तो उसमें से दस हज़ार लोग क्वालिफाई करें, तो नौकरी तो केवल दस हज़ार लोग को ही हुई ना। लेकिन सरकार तो कहे कि हम तो अढ़ाई लाख लोग, सवा दो लाख अढ़ाई लाख पदों के लिए वैकेंसी निकालें, ठीक है। तो मुझे समस्या नहीं है एग्ज़ाम देने में, बार बार कह रहे हैं कि किन्हीं को भी ये लगता है कि समस्या है तो मुझे तो कोई समस्या नहीं है, आप मुझसे ले लीजिए एग्ज़ाम, आज ले लीजिए, अभी ले लीजिए, मुझे क्या आप डराते हैं एग्ज़ाम से, ठीक है। क्या मैं पहली बार बीपीएससी से एग्ज़ाम दूंगा? इसलिए जो लोग कमेंट करते हैं ज़रा मर्यादित होकर कमेंट करें। अगर मैं आपकी मर्यादा का ध्यान में रख रहा हूँ तो आप भी थोड़ा संयमित रूप से कमेंट कीजिए कि जो लिखते हैं कि आप डर गए, ये किए वो किए, भाई मुझे किसी बात का क्या डर लगेगा, ठीक है ना, मेरे नंबर कम है तो मुझे तो इस बात से कोई समस्या नज़र नहीं आ रही, समस्या नज़र नहीं है। लेकिन आप लोग को समस्या होगी आगे, अभी तो शुरुआत ही हुई है, अभी आगे आगे देखिए इसमें और भी बहुत सारे प्रावधान स्पष्ट नहीं है। एक प्रावधान जो मुझे क्लियर नज़र नहीं आया वो ये था कि किस विषय के शिक्षक कौन बनेंगे, ये नहीं लिखा हुआ है नियमावली में, पहले लिखा हुआ रहता था। अब क्या है कि कन्फ्यूज़न है। विभाग को एक विस्तृत लेटर वगैरह कुछ निकालना चाहिए जिसमें लिखना चाहिए, जैसे कि लोग पहले पूछते थे कि हम बीटेक किए हुए हैं तो हम गणित के शिक्षक बनेंगे कि नहीं बनेंगे। अब क्लियर ही नहीं है। अगर वो मुझसे अभी पूछे तो मैं नहीं बता पाऊँगा कि वो बीटेक किए हुए हैं तो गणित के शिक्षक बनेंगे या नहीं बनेंगे, क्योंकि आपकी नियमावली में नहीं लिखा हुआ है, तो हम अनुमान से कैसे बता सकते हैं। ठीक है, तो विभाग को इसका स्पष्टीकरण देना पड़ेगा। ठीक है, एक तो अच्छी बातें भी हुई हैं, जो अच्छी बातें हुई हैं उसकी प्रशंसा भी करना जरूरी है, क्योंकि सरकार के सिर्फ नकारात्मक बिंदुओं को नहीं दिखा सकते, जो अच्छा काम किया उसका प्रशंसा भी करना है। अच्छा काम इसमें यह हुआ है कि डोमिसाइल लागू हुआ है, यानी कि जो भी कंपटीशन होगा वो केवल बिहार के बच्चों के अंदर ही होगा। ठीक है, अन्य राज्य के लोग इसमें अप्लाई ही नहीं कर पाएंगे। और दूसरी बात यह है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया इतनी कड़ी कर दी गई है कि बिना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के तो आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा ही नहीं। स्पष्ट रूप से आपकी नियमावली में लिखा हुआ है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बिना ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा ही नहीं। ठीक है, और भी एक अच्छी बात हुई है कि पहले सिक्स टू एट में जो पचास प्रतिशत पद प्रमोशन से भरे जाते थे, यानी कि वन टू फाइव में जो शिक्षक नियुक्त थे उनको प्रमोट किया जाता था सिक्स टू एट में, ऐसे पचास प्रतिशत पदों पर प्रमोट किया जाता था। वो प्रमोशन वाला झंझट अब खत्म कर दिया गया है। प्रमोशन वगैरह कुछ नहीं होगा। जिनको भी सिक्स टू एट में नौकरी लेनी है उनको सीधा सीधा एग्ज़ाम देना होगा, एग्ज़ाम क्वालिफाई कीजिएगा तभी नौकरी मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। ठीक है, कुछ और अच्छी बातें भी हैं। अच्छी बातें में यह है कि आप अगर नियुक्त हो जाते हैं तो आपको अनुकंपा का लाभ मिलेगा, यानी कि अगर आपकी सेवा काल में मृत्यु हो जाती है तो आपके पति पत्नी या फिर आपके बाल बच्चों को नौकरी आपकी जगह पर करने को मिलेगी। ये डिमांड बहुत समय से थी। एक बात कहना चाहते हैं आप लोगों से, वो ये है कि सरकार ने जो नियमावली बनाई है ये शिक्षक संघ के हिसाब से नियमावली बनी है, ये नियमावली अभ्यर्थियों के हिसाब से नहीं बनी है। ये इस बिंदु की मैं आलोचना करता हूँ। बिल्कुल आप लोगों को ठीक से याद होगा तो शिक्षा मंत्री जी शिक्षक संघ के साथ बैठक किए थे और आम अभ्यर्थियों के साथ तो कभी बैठक नहीं किए, आम अभ्यर्थियों से तो कभी नहीं पूछे। आप लोग से कभी पूछा गया? अरे भाई, कुछ लोग कहते हैं कि हम लोग से पूछा गया, आप लोग से कब पूछा गया है? अभी ओपिनियन भी जो मांगा जा रहा है वो तो हेडमास्टर बहाली वाला जो नियमावली है वो अलग नियमावली है मेरे भाई। वो हेडमास्टर नियमावली वाली बहाली पर आप लोग से ईमेल पर सलाह मंगवाया जा रहा है, वो इस नियमावली के लिए आपसे सलाह नहीं मंगवाया गया था। आप लोग कंफ्यूज क्यों हो जाते हैं बार बार? ठीक है, तो आपसे कभी सरकार ने सलाह मांगा ही नहीं। पटना हाईकोर्ट के आदेश का तो यहाँ उल्लंघन हुआ। ठीक है, और आप लोग से जब सलाह नहीं मांगा गया तो शिक्षा मंत्री ने केवल उन लोगों से सलाह लिया था, बैठक करवाया था जो लोग पहले से ही नियुक्त थे। और जिन लोगों को लगता है ना कि ये नियमावली बहुत अच्छी बनी है, एक बिंदु आप लोग और समझ लीजिए।
कि 2006 से लेकर आज तक जितने भी लोग नियुक्त हैं, ठीक है, 2006 से लेकर आज तक जितने भी लोग नियुक्त हैं, लगभग अढ़ाई से तीन लाख लोग नियुक्त, ठीक है, अढ़ाई से तीन लाख लोग, ये तीन चार लाख लोग जो अभी प्रतीक्षा कर रहे थे 7wacharan की, वो कहने का मतलब सात से आठ लाख लोग फॉर्म भरेंगे। अब जैसे कि वन टू फाइव के लिए फॉर्म भरा है तो वन टू फाइव के लिए आठ लाख लोग फॉर्म भर रहे हैं। कहने का मतलब आप सोचिए कि आपके होने की संभावना कितनी है जब आठ लाख लोग वन टू फाइव के लिए फॉर्म भरेंगे, आठ लाख लोग सिक्स टू एट के लिए फॉर्म भरेंगे, ठीक है, कम से कम चार से पाँच लोग नाइन से ट्वेल्व के लिए फॉर्म भरेंगे, तो आपके होने की संभावना कितनी है? क्योंकि जो लोग पुराने नियुक्त थे वो लोग सोच रहे हैं कि भाई हमको चालीस हज़ार का वेतन मिल रहा है या फिर बीस हज़ार तीस हज़ार का वेतन मिल रहा है, अगर हमको हो जाएगा तब हमको भी पचास हज़ार साठ हज़ार का वेतन मिलेगा। वो तो सरकार ने अभी खुलासा नहीं किया है कि वेतन क्या मिलेगा, लेकिन इतना कहा है कि पुराने से वेतन ज़्यादा मिलेगा। तो जो पुराने वेतन में काम कर रहा है वो सोचे सोचेगा ना भाई, आप आपको अगर पुराने में कम वेतन मिल रहा हो तो आप तो फॉर्म भरिएगा ना कि अगर हमारा हो गया तो हमको भी ज़्यादा वेतन मिलेगा। कहने का मतलब जो 2006 से नौकरी कर रहा है वो वो भी फॉर्म भरेगा, आज वाला भी फॉर्म भरेगा, सब फॉर्म भरेगा। तो आपके होने की संभावना कितनी है आप ही बताइए कि कितना गला काट कंपटीशन होगा इसमें, सो जानिए। मुझे कोई डर नहीं है, क्योंकि ये बात बार बार मुझे क्यों कहनी पड़ रही है भाई, क्योंकि आत्म प्रशंसा करनी मेरी आदत नहीं है, लेकिन कल जो कमेंट्स देखे हैं मैंने अपने कमेंट सेक्शन में, तो उसके आधार पर बार बार मुझे अपनी स्थिति स्पष्ट करनी पड़ रही है कि मैं एग्ज़ाम का समर्थक हूँ। एग्ज़ाम अगर लेना ही है तो ले लें, मुझे क्या समस्या, लेकिन बार बार कह रहे हैं कि जिन तरीकों से इसको लागू किया गया, कम से कम अगर ऐसा ही करना था तो पूर्व में एक साल पहले सूचना दे देते कि भाई एक साल बाद यह पैटर्न लागू होने वाला है, तो लड़के तैयारी करते। ठीक है, बताइए हम गलत कह रहे हैं? साल किसी भी चीज़ के लिए साल भर डेढ़ साल पहले सूचना दे दी जाती है ना। देखते हैं कि नई शिक्षा नीति में अगर बीएड को बीएड ही 2030 से लागू होगा तो सूचना उसकी कब दे दी गई? 2020 में ही कह दिया गया कि 2030 के बाद से केवल बीएड लागू होगा, दस साल पहले बता दिया गया। आप दो महीने पहले बताएंगे कि एग्ज़ाम लेंगे हम तब करेंगे, तो सिलेबस भी नहीं पता है, एजेंसी भी तय नहीं है, तो हम लोग कैसे उसकी तैयारी करेंगे? ठीक है, इससे बल्ले बल्ले किसका होगा? आप देखिएगा मधेपुरा से लेके कटिहार तक, किशनगंज से लेकर दरभंगा तक, ठीक है, सीतामढ़ी से लेकर पूर्णिया तक, पटना से लेकर बांका तक, ठीक है, कैमूर से लेकर भभुआ तक, हर ज़िले में कोचिंग संस्थान कल के कल खुल जाएंगे। कमाई होगी केवल फ्लैक्स को, फ्लैक्स बोर्ड का जो प्रिंट करते हैं उनकी बड़े बड़े पोस्टर कल से छापे जाएंगे। कमाई होगी केवल कोचिंग वालों की। जिन जो लोग आज तक सीटेट पास नहीं किए होंगे वो लोग कल से आप लोगों को कोचिंग में सुपर टीटी की कोचिंग देंगे। मेरी बात आप याद रखिएगा, ठीक है। तो कमाई तो उनकी होने वाली है। आप लोग पाँच पाँच दस दस हज़ार रुपया देंगे, आराम से वहाँ नाम लिखवा लेंगे और क्या पढ़ाएंगे वही लोग जाने। खैर ठीक है, आप लोग को अगर पसंद आया हो तो समर्थन कीजिए सरकार की नीति का, नहीं पसंद आया हो तो आप लोग विरोध भी कर सकते हैं कि हमको ये पसंद नहीं आया है। और ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को भी लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। फिर से मुलाकात होगी आप लोग से।